Example 1. In each of the following system of equations, determine whether the system has a unique solution, no solution or infinitely many solution. In case of unique solution, find it. करा के नीचे जो इक्वेशन दे रखा है उसमें डिटरमाइन करिए कि जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो यूनिक सॉल्यूशन है उसका, या फिर नो सॉल्यूशन है, या फिर इन्फिनाइटली मेनी सॉल्यूशन है। यदि यूनिक सॉल्यूशन है तो उसका वैल्यू भी फाइंड आउट करिए। यहाँ पे सबसे पहले आपको याद रखना है कि यूनिक सॉल्यूशन का जो कंडीशन होता है वो होता है A one by A two is not equal to B one by B two. No solution का कंडीशन होता है A one by A two equal to B one by B two is not equal to C one by C two. और मेनी सॉल्यूशन का कंडीशन होता है A one by A two equal to B one by B two. Question number one, two x plus three y equal to seven, six x plus five y equal to eleven. तो यहाँ सबसे पहले आप A one B one C one और A two B two C two का वैल्यू नोट करिए। तो यहाँ पे देखिए ए वन का वैल्यू हो जाएगा टू, बी वन का वैल्यू हो जाएगा थ्री और सी वन का वैल्यू हो जाएगा सेवन। ए टू का वैल्यू हो जाएगा सिक्स, बी टू का वैल्यू हो जाएगा फाइव और सी टू का वैल्यू हो जाएगा इलेवन। अब आप कंपेयर करिए A one by A two तो ये आ जाएगा टू बाई सिक्स और B one by B two ये आ जाएगा थ्री अपॉन फाइव। यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा होगा अगर टू बाई सिक्स को आप काट भी दीजिएगा तो ये क्या आ जाएगा वन बाई थ्री आ जाएगा, और वन बाई थ्री कभी भी थ्री बाई फाइव के इक्वल नहीं हो सकता है। डेट मीन्स ये हो गया नॉट इक्वल टू। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि it is in the form A one by A two is not equal to B one by B two, so it has unique solution. इसके बाद बोला था कि यदि यूनिक सॉल्यूशन है तो इस इक्वेशन का वैल्यू भी आपको निकालना है। तो यहाँ पे देखिए एक को मान लीजिए इक्वेशन वन और एक को मान लीजिए इक्वेशन सेकंड, और यहाँ पे आप देखिए एक्स वाले टर्म को इक्वल करिए तो यहाँ पे है टू और यहाँ पे है सिक्स, तो इक्वेशन वन में थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा तभी तो ये थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इक्वेशन वन हो जाएगा six x plus nine y equal to twenty one, इसको मान लेते हैं इक्वेशन थ्री। अब यहाँ पे देखिए इक्वेशन थ्री में यहाँ भी सिक्स एक्स है और यहाँ पे देख रहे होंगे इक्वेशन टू में भी सिक्स एक्स है। तो यदि आप दोनों इक्वेशन को माइनस कर दीजिएगा तो ये सिक्स एक्स क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो दोनों इक्वेशन को माइनस करिए, तो यहाँ पे इक्वेशन थ्री से माइनस करिए इक्वेशन टू को। तो जैसे ही आप दोनों इक्वेशन को माइनस करिएगा तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा, जो पॉजिटिव है वो निगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए प्लस सिक्स एक्स और माइनस सिक्स ये तो कट जाएगा, nine y minus five y तो ये बचेगा फोर वाई, और यहाँ पे इसको माइनस करिए तो ये आ जाएगा टेन। तो यहाँ से आप बोलिए बाई का वैल्यू आ जाएगा टेन अपॉन फोर, इसको कट करिए तो ये आ जाएगा फाइव बाई टू। अब इस बाई का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करिए, तो इक्वेशन वन दे रखा था two x plus three y equal to seven, तो यहाँ पे बाई का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री और बाई का वैल्यू था फाइव बाई टू, तो यहाँ पे पुट करिए तो ये हो जाएगा into five by two equal to seven. तो ये हो जाएगा two x plus fifteen by two equal to seven. Fifteen by two को उधर ले जाकर माइनस करिए तो ये हो जाएगा two x equal to seven minus fifteen by two. यहाँ पे एलसीएम लीजिए टू, तो ये हो जाएगा fourteen minus fifteen, that means minus one by two. तो यहाँ से आ जाएगा two x equal to minus one by two. तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो टू इधर आके फोर हो जाएगा, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस वन अपॉन फोर। तो एक्स का value minus one upon four और वाई का value five by two. Question number second, six x plus five y equal to eleven and nine x plus fifteen upon two y equal to twenty one. तो यहाँ सबसे पहले A one B one C one और A two B two C two का वैल्यू नोट करिए। तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा सिक्स, बी वन का वैल्यू हो जाएगा फाइव और सी वन का वैल्यू हो जाएगा इलेवन। ए टू का वैल्यू हो जाएगा नाइन, बी टू का वैल्यू हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन टू और सी टू का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी वन। उसके बाद कंपेयर करिए A one by A two, तो ये हो जाएगा six upon nine, B one by B two तो ये हो जाएगा five upon fifteen by two. इसके बाद C one by C two तो इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन, तो ये हो जाएगा सिक्स अपॉन नाइन। यहाँ पे देखिए फिफ्टीन बाई टू डिवाइड में है, तो जब इसको मल्टीप्लाई में बदलिएगा तो दो ऊपर आ जाएगा और फिफ्टीन नीचे ही रहेगा, तो ये दो ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा टेन अपॉन फिफ्टीन और यहाँ पे इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन। यहाँ पे देखिए ये दोनों को काटिए, ये थ्री से कटेगा दो बार में, ये थ्री से थ्री बार में, यहाँ फाइव से काटिए दो बार में और फाइव से थ्री बार में, तो ये आ गया टू बाई थ्री, यहाँ पे भी टू बाई थ्री और यहाँ पे इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये फर्स्ट दो टर्म इक्वल है और ये थर्ड वाला इक्वल नहीं है, तो ये हो जाएगा नॉट इक्वल टू। तो ऊपर भी यही वाला सिंबल डालिए, यहाँ पे इक्वल टू, यहाँ पे नॉट इक्वल टू और यहाँ पे भी इक्वल टू और यहाँ पे नॉट इक्वल टू। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं A one by A two equal है B one by B two का और ये C one by C two not equal to है। तो जब equation A one by A two equal to B one by B two is not equal to C one by C two के फॉर्म में होता है तब इसका नो सोल्यूशन होता है। Question number three, minus three x plus four y equal to five and nine by two x minus six y plus fifteen by two equal to zero. यहाँ पे देखिए फिफ्टीन बाई टू इधर है तो उसको उस साइड में लिखिए, तो ये हो जाएगा nine by two x minus six y minus fif, यहाँ पे equal to minus fifteen by two, ये फिफ्टीन बाई टू उधर जाएगा तो माइनस फिफ्टीन बाई टू। अब यहाँ पे A one B one C one और A two B two C two का वैल्यू नोट करिए। तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस थ्री, बी वन का वैल्यू फोर और सी वन का वैल्यू फाइव। ए टू का वैल्यू हो जाएगा nine by two, B two का वैल्यू हो जाएगा माइनस सिक्स और सी टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस फिफ्टीन बाई टू।
इसके बाद कंपेयर करिए a one by a two तो ये हो जाएगा minus three upon nine by two, b one by b two तो ये हो जाएगा फोर अपॉन माइनस सिक्स, और c one by c two तो ये हो जाएगा five upon minus fifteen by two. यहाँ पे देखिए डिवाइड में है तो इसको मल्टीप्लाई में बदलिए तो ये टू ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स अपॉन नाइन, और यहाँ पे भी माइनस को ऊपर भेजिए तो माइनस फोर अपॉन सिक्स, और ये भी दो ऊपर जाएगा तो ऊपर में हो जाएगा टेन अपॉन फिफ्टीन, और ये माइनस ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे इसको काटिए, ये थ्री से कटेगा दो बार में, ये थ्री से थ्री बार में, या इसको दो से काटिए दो बार में और दो से तीन बार में, यहाँ पाँच से काटिए दो बार में और पाँच से तीन बार में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं माइनस टू बाई थ्री, यहाँ भी माइनस टू बाई थ्री और यहाँ पे भी माइनस टू बाई थ्री, तो ये भी इक्वल हो जाएगा, ये भी इक्वल हो जाएगा। तो हर एक जगह इक्वल टू का साइन पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो इक्वेशन है वो a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two के फॉर्म में है। तो जब इस फॉर्म में होगा तो इसका मेनी सॉल्यूशन होगा। Example second, for each of the following system of equations determine the value of k for which the given given system of equation has no solution. करा कि for each of the following नीचे जो इक्वेशन दे रखा है उसमें k का वैल्यू निकालिए, for which the system of equation has unique solution, जिसके लिए जो नीचे इक्वेशन दे रखा है उसका यूनिक सॉल्यूशन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ए वन का वैल्यू हो जाएगा टू, बी वन का वैल्यू हो जाएगा थ्री और सी वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस फाइव। उस प्रकार ए टू का वैल्यू हो जाएगा के, बी टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस सिक्स और सी टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस एट। और यूनिक सॉल्यूशन का कंडीशन होता है a one by a two is not equal to b one by b two. यहाँ पे वैल्यू पुट करिए, ए वन का वैल्यू है टू और ए टू का वैल्यू है k is not equal to b one का वैल्यू है थ्री और बी टू का वैल्यू है माइनस सिक्स। तो यहाँ पे इसको कट करिए दो बार में। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ऊपर कुछ नहीं तो वन है तो के इंटू वन तो के हो जाएगा और इधर टू इंटू माइनस टू तो ये हो जाएगा माइनस फोर। अब बीच में नॉट इक्वल टू डालिए तो यहाँ पे आया के का वैल्यू माइनस फोर नहीं आना चाहिए, k is not equal to minus four, that means k का वैल्यू माइनस फोर नहीं आना चाहिए। जैसे यहाँ पे आप देखिए अगर के का वैल्यू आप माइनस फोर ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे two upon k is not equal to इधर है थ्री, ये वन अपॉन माइनस टू, इस तरीके से। और यहाँ पे यदि आप k का वैल्यू माइनस फोर ले लीजिएगा तो ये हो जाएगा टू अपॉन माइनस फोर, यहाँ पे not equal to one upon minus two, तो ये कट के दो बार में तो ये भी हो जाएगा वन अपॉन माइनस टू, यहाँ पे not equal to one upon minus two. अब देखिए तो वन अपॉन माइनस टू इधर भी और वन अपॉन माइनस टू इधर भी, तो ये दोनों टर्म तो इक्वल है, जबकि बीच में बोल रहा है नॉट इक्वल टू, तो ये कभी पॉसिबल होगा ही नहीं। तो इसलिए बोल रहा है कि के का वैल्यू माइनस फोर आपको नहीं लेना है। तो आपको क्या लेना होगा, तो के का वैल्यू आप कुछ भी ले सकते हैं सिर्फ माइनस फोर को छोड़कर। तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि के का जो वैल्यू होगा वो रियल नंबर से बिलोंग करेगा, k belongs to real number. यहाँ पे लिख दीजिए except k equal to minus four. कहने का मतलब हुआ के का कोई भी वैल्यू हो सकता है जो कि रियल नंबर हो, सिर्फ और सिर्फ माइनस फोर को छोड़कर। और रियल नंबर का मतलब आपको पता ही होगा माइनस इन्फिनिटी से लेकर इन्फिनिटी के बीच में जितना भी नंबर होगा सारा का सारा रियल नंबर होगा। जैसे आप के का वैल्यू टू ले लीजिए, थ्री ले लीजिए, फोर ले लीजिए, सिर्फ माइनस फोर नहीं लेना है, फाइव सिक्स सेवन कुछ भी ले सकते हैं। जैसे टू अपॉन सेवन और इधर minus minus one upon two है तो ये कभी भी इक्वल नहीं होगा। मतलब कोई भी वैल्यू लीजिएगा माइनस फोर को छोड़कर तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा ही करेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा k belongs to real number except k k except k equal to minus four, मतलब k equal to minus four को छोड़कर आप कोई भी वैल्यू के का ले सकते हैं। Question number second, two x plus k y equal to one and five x minus seven y equal to five. तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा टू, बी वन का वैल्यू हो जाएगा के और सी वन का वैल्यू हो जाएगा वन। सिमिलरली ए टू का वैल्यू हो जाएगा फाइव, बी टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस सेवन और सी टू का वैल्यू हो जाएगा फाइव। और यूनिक सॉल्यूशन का कंडीशन होता है a one by a two is not equal to b one by b two. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा two upon five is not equal to k upon minus seven. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव के, इधर मल्टीप्लाई करिएगा तो हो जाएगा माइनस फोर्टीन और बीच में नॉट इक्वल टू। तो यहाँ पे के फाइव को इधर लाइए तो k is not equal to minus fourteen upon five. इसका मतलब यह हुआ कि के का value minus fourteen upon five को छोड़कर कुछ भी हो सकता है। तो आप इसको लिखिए k belongs to real number except k equal to minus fourteen upon four. Except का मतलब छोड़कर, इसे छोड़कर, ठीक है। That means के का वैल्यू कोई भी रियल नंबर हो सकता है सिर्फ और सिर्फ माइनस फोर्टीन अपॉन फाइव को छोड़कर। Example three, for each of the following systems of equation determine the value of k for which the given equation has infinitely many solution. करा कि नीचे जो इक्वेशन दे रखा है उसमें के का वैल्यू पता करिए जिसके लिए इसका मेनी सॉल्यूशन हो। यहाँ पे एक इक्वेशन दे रखा है five x plus two y equal to k और सेकंड दे रखा है ten x plus four y equal to three. तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा फाइव, ए टू ये बी वन का वैल्यू हो जाएगा टू और सी वन का वैल्यू हो जाएगा के। ए टू का वैल्यू हो जाएगा टेन, बी टू का वैल्यू हो जाएगा फोर और सी टू का वैल्यू हो जाएगा थ्री। और मेनी सॉल्यूशन का कंडीशन होता है a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा five upon ten equal to b one by b two, तो ये हो जाएगा two upon four equal to c one by c two, तो ये हो जाएगा के अपॉन थ्री। यहाँ पे देखिए इसको कट करिए, ये भी दो बार में कटेगा और ये भी दो बार में कटेगा, तो ये हो जाएगा one upon two equal to one upon two equal to k upon three. यहाँ पे देखिए के अपॉन थ्री को किसी के इक्वल करिए, क्या, क्योंकि यहाँ पे भी वन बाई टू है, यहाँ पे भी वन बाई टू है, तो यहाँ पे ये दोनों को फर्स्ट और लास्ट वाले को इक्वल कर देते हैं, तो ये हो जाएगा one by two equal to k upon three. तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ से आ जाएगा टू के इक्वल टू थ्री, तो के इक्वल टू आ जाएगा थ्री बाई टू।
Question number second, k x plus three y equal to k minus three और यहाँ पे है twelve x plus k y equal to k. तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा के, बी वन का वैल्यू हो जाएगा थ्री और सी वन का वैल्यू हो जाएगा k minus three. A two का वैल्यू हो जाएगा ट्वेल्व, ये सेकेंड इक्वेशन से आपको लिखना है ए टू बी टू और सी टू का वैल्यू, बी टू का वैल्यू हो जाएगा के और सी टू का भी वैल्यू हो जाएगा के। और मेनी सॉल्यूशन का कंडीशन होता है a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो a one by a two तो ये हो जाएगा k upon twelve equal to b one by b two तो ये हो जाएगा three upon k equal to c one by c two तो ये हो जाएगा के माइनस थ्री अपॉन के। इसके बाद ये तीनों आपस में इक्वल है तो आप एक बार ये फर्स्ट और सेकंड को इक्वल करिए और एक बार सेकंड और थर्ड को इक्वल करिए। तो यहाँ पे पहले ये दोनों को इक्वल करिए, k upon twelve equal to three upon k. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा k square equal to thirty six, square इधर आएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा तो के का वैल्यू आ जाएगा अंडर रूट थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा k equal to plus minus six. उसके बाद ये दोनों को आपस में कंपेयर करिए तो three upon k equal to k minus three upon k. तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा थ्री के, इधर हो जाएगा k square minus three k. तो यहाँ पे माइनस थ्री के को उधर ले जाइए तो इधर हो जाएगा जीरो और इधर हो जाएगा k square minus three k और ये इधर आएगा तो ये भी हो जाएगा माइनस थ्री के। तो इसको आप लिख सकते हैं k square minus three k minus three k, ये हो जाएगा minus six k equal to zero. तो यहाँ पे देखिए ये दोनों में के कॉमन है तो ये हो जाएगा k into k minus six equal to zero. अब यहाँ पे क्या करेगा, बारी बारी से जीरो पुट करना होगा, एक बार के इक्वल टू जीरो और एक बार k minus six equal to zero. तो यहाँ पे पुट करिए तो एक बार हो जाएगा के इक्वल टू जीरो और एक बार k minus six equal to zero, तो यहाँ से आ जाएगा के इक्वल टू सिक्स। अब आपको देखना है कि दोनों में जो कॉमन टर्म होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे के का वैल्यू जीरो और सिक्स आया है और यहाँ पे के का वैल्यू प्लस माइनस सिक्स आया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ भी सिक्स है और यहाँ भी प्लस सिक्स है, तो जो आपका फाइनल आंसर होगा वो हो जाएगा के इक्वल टू सिक्स। जो दोनों में कॉमन रहेगा उसी को आपको लेना, वही आपका फाइनल आंसर होगा। Example four, for each of the following system of equation determine the values of k for which the given system has no solution. करा कि के का वैल्यू निकालिए जिसके लिए जो नीचे इक्वेशन दे रखा है उसका नो सोल्यूशन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ए वन का वैल्यू हो जाएगा थ्री, बी वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस फोर और सी वन का वैल्यू हो जाएगा सेवन। उसी प्रकार ए टू का वैल्यू हो जाएगा के, बी टू का वैल्यू हो जाएगा थ्री और सी टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस फाइव। अब यहाँ पे बोला था नो सोल्यूशन, तो यहाँ पे नो सोल्यूशन, नो सोल्यूशन का कंडीशन होता है a one by a two equal to b one by b two is not equal to c one by c two. तो इसमें वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा three upon k equal to minus four upon three और यहाँ पे आएगा not equal to seven upon minus five.
अब यहाँ पे बोला था के का कौन सा वैल्यू के लिए, तो यहाँ पे ये दोनों को इक्वल करना होगा तभी तो के का वैल्यू निकलेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा three upon k equal to minus four upon three. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे आएगा माइनस फोर के, इधर आ जाएगा थ्री इंटू थ्री नाइन, तो यहाँ पे हो जाएगा k equal to nine upon minus four, ये माइनस ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा minus nine upon four. Question number second, two x minus k y plus three equal to zero and three x plus two y minus one equal to zero. तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा टू, बी वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस के और सी वन का वैल्यू हो जाएगा थ्री, ए टू का वैल्यू हो जाएगा थ्री, बी टू का वैल्यू टू और सी टू का value minus k, sorry C two का वैल्यू माइनस वन। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा two by three equal to minus k upon two is not equal to three upon minus one. तो यहाँ पे ये दोनों को सोल्व करिए तो ये हो जाएगा two by three equal to minus k upon two. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो minus three k equal to four, तो ये हो जाएगा k equal to minus four upon three. तो के का वैल्यू आ जाएगा माइनस फोर अपॉन थ्री। लेकिन एक काम अभी आपको और करना है, जैसे यहाँ पे वो रखा है कि ये दोनों टर्म आपस में इक्वल नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे के का वैल्यू जो आया है वो पुट करिए और देखिए कि ये दोनों इक्वल नहीं आ, आ रहा है या नहीं आ रहा है। जैसे यहाँ पे था minus k upon two is not equal to, इसको ऊपर भेजिए माइनस को, तो ये हो जाएगा minus three, minus three upon one, that means minus three ही रहेगा। अब के का वैल्यू यहाँ पे पुट करिए, minus into minus four by three upon two is not equal to minus three. यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर और थ्री नीचे आ जाएगा तो ये आ जाएगा four upon six is not equal to minus three. यहाँ पे देखिए ये चीज़ कैसे हुआ, जैसे ऊपर में था फोर अपॉन थ्री और नीचे में है टू, ये वाला चीज़। अब जैसे टू को, ये टू डिवाइड में है, टू को मल्टीप्लाई में बदलिएगा तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। डेट मीन्स कहने का मतलब four upon three into one upon two हो जाएगा, तो ये हो जाता है फोर बाई सिक्स। तो यहाँ पे आपको उतना नहीं करना है, सीधे जो डिनोमिनेटर में रहेगा उसको सीधे नीचे ले आइए, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री नीचे, और नीचे आके इंटू में हो जाएगा तो फोर बाई सिक्स। तो यहाँ पे देखिए ये कटेगा दो बार में, ये कटेगा तीन बार में, तो हो जाएगा two by three is not equal to minus three. अब तो ये दोनों तो आपस में कभी भी इक्वल नहीं हो सकता। डेट मीन्स के का value minus four by three पे इसको क्या कर रहा है, ये सेटिस्फाई कर रहा है। डेट मीन्स यहाँ जो वैल्यू निकालना है माइनस फोर बाई थ्री, ये बिल्कुल सही होगा। तो ये चीज़ आपको हमेशा चेकआउट करना है। जैसे क्वेश्चन नंबर वन में यहाँ पे चेक नहीं किए थे, जैसे ये दोनों को इक्वल करके आप के का वैल्यू लाए थे माइनस नाइन बाई फोर, और यहाँ पे आप ध्यान से देखिए यहाँ तो के ये दोनों में है ही नहीं, तो आप फर्स्ट और लास्ट, जैसे फर्स्ट वाला टर्म इसके नॉट इक्वल टू होगा ना, जैसे यहाँ पे फर्स्ट में है थ्री अपॉन के, Is not equal to seven upon minus five. तो ये काम आपको हमेशा करना, जो भी के का वैल्यू आए इसमें पुट करिए और देखिए कि ये दोनों इक्वल नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे हो जाएगा three upon minus nine upon four not equal to seven upon minus five. ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये फोर ऊपर चला जाएगा जब मल्टीप्लाई में बदलिएगा तो, तो ये हो जाएगा three into four twelve upon nine is not equal to seven upon five. ये कटेगा, थ्री से काटिए फोर बार में, इसको थ्री से काटिए थ्री बार में, तो ये आ जाएगा four by three is not equal to seven upon five. तो यहाँ पे भी आप देखें कि इसको क्या करा, सेटिस्फाई करा, डेट मीन्स के का value minus nine by four, बिल्कुल सही है। कभी कभी क्या होता है कि के का वैल्यू पुट करने पर इधर भी वाला टर्म है इधर वाला टर्म दोनों इक्वल आ जाएगा, तो उस स्थिति में जो के का वैल्यू निकलता है वो, वो, वो वैल्यू नहीं हो पाता है। ये चीज़ आपको एग्जाम्पल फाइव में क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल फाइव में एक क्वेश्चन वैसा ही है। Example five, for what value of k will the system of equation x plus two y equal to five and three x plus k y minus fifteen equal to zero has first में बोला है यूनिक सॉल्यूशन और सेकंड में बोला है नो सॉल्यूशन। तो यहाँ पे आप इक्वेशन को ध्यान से देखिए, एक इस साइड है और एक इस साइड है, तो यहाँ पे आप नीचे वाले को भी उस साइड ले जाकर लिखिए, तो ये हो जाएगा three x plus k y equal to fifteen. अब यहाँ पे A one B one C one और A two B two C two का वैल्यू नोट करिए। तो यहाँ पे देखिए ए वन का वैल्यू हो जाएगा वन, बी वन का वैल्यू हो जाएगा टू और सी वन का वैल्यू हो जाएगा फाइव, ए टू का वैल्यू हो जाएगा थ्री, बी टू का वैल्यू हो जाएगा के और सी टू का वैल्यू हो जाएगा फिफ्टीन। फर्स्ट में बोला था यूनिक सॉल्यूशन, और यूनिक सॉल्यूशन का कंडीशन होता है A one by A two is not equal to B one by B two. इसमें वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा one by three is not equal to two upon k. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ये हो जाएगा k is not equal to six. That means इसका मतलब क्या हुआ कि के का वैल्यू कोई भी रियल नंबर हो सकता है सिर्फ और सिर्फ सिक्स को छोड़कर, तो एक्सेप्ट सिक्स। तो यहाँ पे देखिए सेकेंड बोल रखा था नो सॉल्यूशन, और नो सॉल्यूशन का कंडीशन होता है A one by A two equal to B one by B two is not equal to C one by C two. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो A one by A two तो ये हो जाएगा one by three, B one by B two तो ये हो जाएगा टू अपॉन के, और C one by C two था फाइव अपॉन फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे ये दोनों को इक्वल करिए तो ये हो जाएगा one by three equal to two upon k. तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा के इक्वल टू सिक्स। तो अभी यहाँ आपका ये फाइनल वैल्यू नहीं है, के का वैल्यू सिक्स होना चाहिए जिसके लिए इसका नो सॉल्यूशन होगा। यहाँ पे अभी आप फाइनल नहीं बोल सकते हैं, पहले यहाँ पे जो सेकंड केस में ये दोनों जो नॉट इक्वल टू से जुड़ा हुआ है इसमें वैल्यू पुट करिए और चेकआउट करिए कि क्या ये सचमुच में नॉट इक्वल टू है। फाइव अपॉन फिफ्टीन है तो इसको हम वन बाई थ्री लिख देते हैं, यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो टू अपॉन के का वैल्यू देखिए सिक्स आया तो यहाँ पे सिक्स पुट करिए is not equal to one by three. यहाँ पे देखिए ये भी कटेगा तो ये भी वन बाई थ्री आ जाएगा is not equal to one by three. अब आप खुद बताइए one by three is not equal to, ये कभी भी हो सकता है ये चीज़, ये तो दोनों इक्वल है ना, जबकि यहाँ पे बोल रहा है कि नॉट इक्वल टू, नहीं इक्वल होना चाहिए, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, मतलब के का वैल्यू यहाँ पे सिक्स पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि there is no value of k for which the equation has no solution. के का कोई भी ऐसा वैल्यू नहीं है जिसके लिए इक्वेशन का नो सोल्यूशन हो। जैसे यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो one by three equal to two by k is not equal to five upon fifteen. अब फाइव अपॉन फिफ्टीन का मतलब वन बाई थ्री, तो के का वैल्यू सिक्स आया था, अगर आप इसमें सिक्स पुट कर देते हैं तो ये हो जाएगा one by three equal to two by six is not equal to five upon fifteen. तो ये देखिए ये हो जाएगा वन बाई थ्री, यहाँ पे काटिए इसको तो ये तीन बार में कटेगा, तो ये भी one by three not equal to ये भी वन बाई थ्री, तो ये दोनों तो इक्वल है और क्या ये दोनों नॉट इक्वल है, ये सेटिस्फाई नहीं ना कर रहा है, तो के का वैल्यू आप सिक्स नहीं ले सकते हैं। और सिक्स क्या कोई भी वैल्यू ही पॉसिबल नहीं है, जैसे अगर आप सिक्स रखिएगा तभी तो ये दोनों इक्वल आ रहा था। सिक्स के अलावा आप कोई भी वैल्यू के की जगह पुट करिए, one two three four five seven eight nine कुछ भी रखिए, ये दोनों कभी आपस में इक्वल होगा ही नहीं, इसका मतलब के का कोई वैल्यू पॉसिबल है ही नहीं। तो इसी कारण यहाँ पे लिखा गया there is no value of k for which the equation has no solution. Example six, for what value of k will the equation x plus two y plus seven equal to zero and two x plus k y plus fourteen equal to zero represent coincident lines. करा के के कौन से वैल्यू के लिए ये दोनों इक्वेशन कोइंसिडेंस लाइन को कोइंसिडेंट लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू हो जाएगा वन, बी वन का वैल्यू हो जाएगा टू और सी वन का वैल्यू हो जाएगा सेवन, ए टू का वैल्यू हो जाएगा टू, बी टू का वैल्यू हो जाएगा के और सी टू का वैल्यू हो जाएगा फोर्टीन। तो कोइंसिडेंट लाइन का कंडीशन होता है A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two. यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा A one by A two one by two equal to B one by B two, ये हो जाएगा two upon k equal to C one by C two, तो ये हो जाएगा सेवन अपॉन फोर्टीन। यहाँ पे इसको कट करिएगा तो ये भी वन बाई टू आ जाएगा, तो हो जाएगा one by two equal to two by k equal to one by two. अब यहाँ पे ये दोनों को और एक बार ये दोनों को, तो यहाँ पे हो जाएगा one by two equal to two by k, cross multiply करिए तो ये हो जाएगा के इक्वल टू फोर। यहाँ पे भी ये दोनों को इक्वल करिए तो ये हो जाएगा two upon k equal to one by two. तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि के इक्वल टू फोर ही आएगा। अब देखिए दोनों में जो कॉमन टर्म रहेगा वही आपका आंसर होगा, तो यहाँ भी फोर है और यहाँ भी फोर है, दैट मीन्स के का जो वैल्यू आएगा वो फोर आएगा।